देखिए भाई, ये हमारा विधेयक से संबंधित लास्ट टॉपिक है, यानी कि लास्ट वाला विधेयक हम पढ़ रहे हैं जिसका नाम साधारण विधेयक है, ordinary bill. देखिए इसकी चर्चा 107 में की गई है, आर्टिकल 107 में इनकी चर्चा की गई है भी ordinary bill क्या होते हैं, साधारण विधेयक क्या होते हैं। देखिए वैसे तो साधारण विधेयक की कोई परिभाषा स्पष्ट रूप से है नहीं, बस ये कह दिया गया है कि जो तीनों विधेयक से, यानी कि जो हमारे पास संविधान संशोधन विधेयक, धन विधेयक और वित्तीय विधेयक है, उनसे अलग जितने भी विधेयक हैं वो हैं साधारण विधेयक। तो ये परिभाषा है, विशेष इसकी कोई परिभाषा है नहीं। देखिए आप एक जनरल चीज़ समझिए, साधारण विधेयक का मतलब यही है कि आप जितने भी आम जीवन में जितने भी कानून देखते हैं जो भारत सरकार बनाती है वो यही वाले कानून हैं। तो आज ये भी पता लगेगा आपको कि भी कोई कानून कैसे पास होता है। बाकी वे भी कानून ही थे जो हमने तीनों विधेयक पढ़ाए, ये एक जनरल कानून है कभी कोई कानून कैसे बनता है भारत सरकार के द्वारा या फिर कोई भी राज्य सरकार बनाती है उसको, तो किस तरह से कानून पास होता है। तो मैं एक एक स्टेप में आपको सारी चीज़ें समझाऊंगा, बहुत इंपॉर्टेंट विधेयक है ये, तो थोड़ा ध्यान से समझना। देखिए सबसे पहले तो कोई कानून, साधारण विधेयक वही है जो तीनों विधेयक से अलग है। जैसे ही कोई कानून बनता है तो सबसे पहले उसका एक मसौदा तैयार होता है, एक मसौदा यानी कि एक ड्राफ्ट तैयार होता है। उसके बाद उसको संसद में लाया जाता है, किसी सदन में कोई मंत्री पेश करता है उसको तो सरकारी बिल कहलाएगा, और कोई सांसद पेश करता है तो वो फिर प्राइवेट बिल कहलाएगा, यानी कि प्राइवेट मेंबर बिल कहलाएगा। ठीक है, तो देखिए सबसे पहले हम देखेंगे कि कोई विधेयक स्टेप बाय स्टेप किसी सदन में आएगा, कैसे पास होगा, वो राष्ट्रपति तक कैसे पहुंचेगा, एक कानून कैसे बनेगा। तो साधारण विधेयक का यही मतलब है। तो देखिए साधारण विधेयक का सबसे पहले तो एक ड्राफ्ट तैयार हो जाएगा, ड्राफ्ट या मसौदा ये तैयार हुआ हमारे पास। तो उसके बाद किसी भी सदन में चला जाएगा, क्योंकि साधारण विधेयक के संबंध में भी यही शक्तियां हैं कि वो loksabha में भी जा सकता है, rajyasabha में भी जा सकता है। इसमें मैं अलग से नहीं बताऊंगा, स्टेप बाय स्टेप मैं सारी चीज़ें क्लियर करता चलूँगा। तो देखिए कोई कानून कैसे पास होता है, सबसे पहले वो उसकी रीडिंग लगती है, मतलब स्टेप बाय स्टेप जैसे ही चलता है। तो रीडिंग का मतलब है जैसे पहला वाचन होता है, पहला पॉइंट है प्रथम वाचन, इसे हम फर्स्ट रीडिंग बोलते हैं। देखिए फर्स्ट रीडिंग में क्या-क्या होता है समझ लीजिए। इसमें क्या होता है कि इसमें विधेयक किसी भी सदन में जा सकता है, इसमें विधेयक पेश किया जाता है किसी भी सदन में। पेश का मतलब एक पेपर पर लिखा हुआ है, कोई भी मंत्री जाएगा किसी भी सदन में जाके पेश कर देगा, तो बताएगा कि भी क्या है। किसी भी सदन में, या तो वो loksabha में जा सकता है, rajyasabha में।
अगर हम एक सदन को लेकर चलेंगे तो स्टार्टिंग में हम लोकसभा मान लेंगे, rajyasabha भी मान सकते हैं। देखिए, कोई मंत्री आएगा या सांसद आएगा, उसे पेश करेगा। पेश करने का मतलब है कि वो उसका उद्देश्य बताएगा कि इस विधेयक का उद्देश्य क्या है, ये किस लिए लाया गया है कानून बनाने के लिए, और ये इसका शीर्षक क्या है उसका नाम बताएगा। जैसे अभी कृषि कानून पास हुए तो उनका नाम बताया गया होगा कि भी ये कानून है, इनका उद्देश्य खेती के बारे में है, कृषि में जो जो सुधार है वो बताए होंगे, उनका उद्देश्य बताया, और शीर्षक के भी ये नाम दिया गया है बिल को, स्पेशल नाम दिया जाता है हर बिल को, तो ये उद्देश्य बताएगा। सारे सदस्य को उसकी कॉपियाँ बांट दी जाएंगी, सारी प्रतियाँ उसकी बांट दी जाएंगी, तो बांट दी तो सदस्य उसको देख लेंगे कि भी क्या चीज़ है ये। बाकी क्या होता है कि इस स्टेप में यानी कि प्रथम वाचन में जो है एक तरह की अनुमति मिलती है सदन की। सदन कह देगा, सदन के अध्यक्ष जैसे लोकसभा में आया है तो लोकसभा के अध्यक्ष कह देंगे कि भाई ठीक है, हम मंजूरी दे रहे हैं, इस इसको जो है आगे बढ़ाया जाए। तो पहले जो फर्स्ट रीडिंग होती प्रथम वाचन में क्या होता है, फर्स्ट स्टेप में सिर्फ एक रीडिंग, मतलब एक तरह से जो है अनुमति मिलती है। तो आप देखिए कि इसका मतलब कुछ नहीं है, इसमें चर्चा नहीं होगी, बिल्कुल भी चर्चा होती नहीं, इसमें सिर्फ अनुमति मिलती है कि भी सदन ने कह दिया ठीक है ये बिल जो है चर्चा के लायक है, हम इसको आगे बढ़ाएंगे। तो पहला स्टेप तो हो जाता है यहीं ख़त्म, सिर्फ अनुमति तक कि भी सदन ने अनुमति दे दी, ठीक है। अब उसके बाद जो आता है, उसके बाद आता है <clears throat> सेकंड रीडिंग आती है, यानी कि द्वितीय वाचन। तो देखिए अब सेकंड रीडिंग देखते हैं, इसको मैं रफ कर देता हूँ। देखिए अब हमने, आपने फर्स्ट रीडिंग तो समझ ली, यानी कि प्रथम वाचन तो आपने समझ ही नहीं, समझ ही लिया। प्रथम वाचन का सिर्फ एक उद्देश्य है सदन की अनुमति लेना, कि भी इस कानून को, विधेयक को सदन की अनुमति मिल गई है, ठीक है, अनुमति अब आगे बढ़ेगा। देखिए अब दूसरी रीडिंग देख लीजिए कि भी हमारे पास जो द्वितीय वाचन में क्या होगा। अब आगे बढ़ गया विधेयक, इसको हम सेकंड रीडिंग बोलते हैं, ठीक है। देखिए सेकंड रीडिंग में क्या होगा, सेकंड रीडिंग में होगी विधेयक पर चर्चा। चर्चा का मतलब है कि विधेयक के प्रत्येक खंड पर चर्चा होगी। मेन जो रीडिंग है वो यही है, द्वितीय वाचन सबसे मेन है, क्योंकि इसमें विधेयक के हर खंड पर चर्चा होती है, तसल्लीपूर्वक चर्चा होती है, और प्रत्येक खंड पर मतदान भी किया जा सकता है, टोटल पर नहीं, प्रत्येक खंड पर। देखिए चर्चा होने के दौरान क्या होगा कि एक सदन में चर्चा जैसे हो रही है तो सदन का जो अध्यक्ष है यानी कि लोकसभा स्पीकर है या फिर rajyasabha में है तो हमारे सभापति हैं, तो वो क्या करते हैं कि अगर चर्चा को सही से गहनता से कराना है, अच्छे से विचार विमर्श कराना है भी कानून पे, विधेयक पे, तो वो किसी कमेटी को भी सौंप सौंप सकते हैं उसको। जैसे एक सेलेक्ट कमेटी होती है हमारे पास, सेलेक्ट कमेटी, इसको हम प्रवर समिति बोलते हैं, प्रवर समिति। ये संसद में समितियाँ होती है, समिति पर हम अलग से एक लेक्चर लेने की पर विचार करेंगे। देखिए, या फिर इसको ज्वाइंट कमेटी, एक ज्वाइंट कमेटी को बोलते हैं संयुक्त समिति। ये संयुक्त बैठक से अलग है, ध्यान रखना। देखिए, अगर चर्चा सही से नहीं हो पा रही है तो जो सदन के अध्यक्ष हैं वो किसी भी विधेयक को इनमें से किसी कमेटी को सौंप सकते हैं। सेलेक्ट कमेटी में एक सदन के सदस्य होते हैं और ज्वाइंट कमेटी में दोनों सदन के सदस्य होते हैं, ताकि वो सदस्य एक बैठक करें और आराम से विधेयक के प्रति एक खंड पर चर्चा कर सकें। जैसे ही ये इस पर चर्चा करके लेके आएंगे तो कुछ संशोधन करके लाएंगे या ऐसे ही ले आएंगे, फिर इनके जो संशोधन है उन पर आराम से पूरे सदन में चर्चा होगी तसल्ली से। तो इस सेकंड जो रीडिंग का मतलब है सिर्फ चर्चा से है, और ये सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है क्योंकि कानून जब बनता है तो विधेयक पर चर्चा होना जरूरी है। ये बहुत ही लोकतंत्र का एक सबसे महत्वपूर्ण पक्ष जो है वो यही है। देखिए, अब तीसरा नंबर आ गया। जैसे ही इस पर चर्चा हुई तो तीसरे नंबर में क्या होगा कि तीसरा नंबर होता है सिर्फ मतदान के लिए, हम इसको तृतीय वाचन बोल सकते हैं। आप इनके नाम नोट कर लीजिएगा। ये हमारे पास थर्ड रीडिंग। देखिए, तृतीय वाचन में क्या होगा, अब जो है सारा विधेयक जो है बनकर यहाँ कंप्लीट है। कंप्लीट का मतलब है अब कंप्लीट हो गया, अब इस पर मतदान सहमति चाहिए, तो यहाँ सदन की सहमति यानी कि पास, पारित, यहाँ पारित कराएगा, यानी कि सदन या तो स्वीकार कर सकता है उसको या फाइनल हो जाएगा विधेयक एक सदन से, या अस्वीकार कर सकता है, क्योंकि सब पर चर्चा कर लिया तो बेसिकली वो स्वीकार ही करेगा, तो यहाँ पर स्वीकार हो जाएगा यानी कि मतदान के द्वारा। तो इसमें मतदान भी हो सकता है कि भी फाइनल जो है सदन ने मतदान कर दिया कि भी ठीक है, अब हमारे यहाँ से फाइनली जो है फिक्स हो गया, यानी कि अब जो है हमने पास कर दिया इसको अपने सदन से। यहाँ पर जो है संशोधन नहीं हो सकता कोई भी, इस स्टेप में जो है संशोधन नहीं हो सकता, क्योंकि संशोधन के लिए यह है जहाँ पर चर्चा होगी वहीं पर संशोधन हो जाएगा। संशोधन तीसरे वाचन में नहीं होगा, यहाँ पर विधेयक पर मतदान होगा और उसको पास कर दिया जाएगा सदन के द्वारा। तो ये तीसरा वाचन है यानी कि थर्ड रीडिंग है। तो अब हम आगे, पहले स्टेप में क्या किया, सदन की अनुमति ले ली, दूसरे में चर्चा हो गई, तीसरे में उसको मतदान कर दिया, तो यहाँ तक कानून आ गया, एक सदन ने बिल्कुल कंप्लीट कर दिया। अब क्या होगा, अब चौथा पॉइंट आएगा, चौथे पॉइंट में क्या है वो देखना। देखिए तीन पॉइंट हमारे हो गए थे, अब चौथा देख लीजिए। चौथे पॉइंट का नाम आप नोट कर लीजिए। चौथे पॉइंट का मतलब है विधेयक को दूसरे सदन के लिए भेजना।
क्योंकि ये प्रक्रिया अभी तो एक सदन के लिए ही चल रही थी, दूसरे सदन को भेजना। देखिए sending to second house, sending to second house का मतलब है कि सदन एक से तो पास हो गया, एक सदन से विधेयक, तो अब दूसरे विधेयक को भेजेंगे, दूसरे विधेयक दूसरे सदन को भेजेंगे सॉरी। तो उसमें क्या होगा कि जैसे मान लीजिए लोकसभा में पास हो गया तो लोकसभा अध्यक्ष जो है उस पर मोहर लगा देंगे कि भाई ठीक है हमने पास कर दिया, अब आपके पास है, आप तैयारी कीजिए। तो जैसे ही दूसरे सदन को भेजा जाएगा तो दूसरे सदन में तीनों चरण जो पिछले तीन स्टेप थे, जो तीनों रीडिंग है, तीनों वाचन दोबारा से होंगे इसी प्रक्रिया से कि भाई जैसे लोकसभा से पास हुआ rajyasabha में गया तो rajyasabha उस पर क्या करेगी, पहले तो अनुमति देगी कि ठीक है भाई हम इस पर चर्चा करेंगे, उसके बाद दूसरे फेज में चर्चा करेगी, फिर तीसरे फेज में क्या करेगी वो उस पर मतदान करके उसको फाइनल करेगी। तो दूसरे सदन में क्या हुआ कि उसमें जो है तीनों रीडिंग ऐसी की ऐसी चलेंगी जैसे पहले में हुई थी, पहले सदन की तरह, ठीक है। अब क्या करेंगे कि सदन के इस, अब दूसरा सदन है हमारे पास, तो दूसरे सदन के पास बहुत सारे विकल्प हैं कि या तो वो विधेयक को स्वीकार कर दे, ठीक है नहीं, या तो वो विधेयक को स्वीकार कर सकता है, या विधेयक को अस्वीकार भी कर सकता है कि भाई हम तो नहीं मान रहे इसे, ठीक है नहीं, या फिर दूसरा दूसरा सदन क्या करेगा कि या फिर उसमें कुछ संशोधन करके वापस लौटा देगा, कुछ संशोधन किए और वापस लोकसभा को या दूसरे सदन को कर दिया कि लो तुमने जो भेजा था पास करके हमने कुछ संशोधन करे हैं, इन्हें देखो तुम, ठीक है नहीं, या फिर वो स्वीकार कर लिया या अस्वीकार कर लिया संशोधन। एक चौथी कंडीशन ये भी हो सकती है कि वो विधेयक पर विधेयक पर कोई चर्चा ही ना करे, विधेयक को पड़ा रहने दे, अपने पास पड़ा रहने दे, तो ऐसी कंडीशन हो सकती है। देखिए अगर उसने स्वीकार कर लिया विधेयक को, ठीक है नहीं, अगर उसने स्वीकार कर लिया तो स्वीकार करने का मतलब है कि दोनों सदनों से फिर पास माना जाएगा, दोनों सदनों से पास हो गया, फिर इसको क्या करेंगे हम भेज देंगे राष्ट्रपति के पास, राष्ट्रपति जैसे ही सिग्नेचर करेंगे तो कानून बन जाएगा। अगर विधेयक अस्वीकार कर दिया और अस्वीकार कर दिया तो इसका मतलब है कि गतिरोध हो गया, अब दोनों सदनों में ठन गई कि भाई अस्वीकार कर लिया, अब दोनों सदनों में हो गया आपस में विवाद झगड़ा, तो अब जो है गतिरोध हो गया। गतिरोध का मतलब है डेडलॉक, यानी कि अब बुलाई जाएगी संयुक्त बैठक। और हमने संयुक्त बैठक के बारे में आपको बताया था कि भी संयुक्त बैठक का मतलब है कि दोनों सदनों की एक बैठक बुलाई जाएगी, उसमें चर्चा होगी, उसके द्वारा पास कराया जाएगा, ठीक है। इसको लोकसभा अध्यक्ष बुलाते हैं, इनके राष्ट्रपति बुलाते हैं, लोकसभा अध्यक्ष तो इसकी अध्यक्षता करते हैं, ठीक है। अगर संशोधन कर कर दिया, भाई मान लीजिए दूसरे सदन ने संशोधन करके वापस भेज दिया कि भी लो कुछ संशोधन हम बता रहे हैं इनको करो। अब मान लीजिए दूसरे सदन ने इसको संशोधन को स्वीकार कर लिया, संशोधन मान लिए, तो फिर जो है विधेयक पास माना जाएगा। और अगर संशोधन नहीं माने, संशोधन को अस्वीकार कर लिया कि भी हम तो नहीं मान रहे, तो फिर गतिरोध की स्थिति पैदा होगी। तो जैसे ही गतिरोध हुआ तो फिर क्या होगा, फिर संयुक्त बैठक होगी। ठीक है, तो आप यहाँ देख लीजिए कि गतिरोध की क्या क्या स्थिति है, और आप इससे एक चीज़ भी समझ पाएंगे कि संयुक्त बैठक किन किन कंडीशन में बुलाई जा सकती है। ठीक है, और अगर इसने छः महीने तक जो है इसको पड़ा रहने दिया विधेयक को कि भी छः महीने तक हम चर्चा नहीं कर रहे, ठीक है, सिक्स मंथ तक इसको पड़ा रहने दिया और सिक्स मंथ तक चर्चा ही नहीं की, तो जैसे ही छः महीने तक चर्चा नहीं की तो फिर गतिरोध हो गया, तो गतिरोध हुआ तो फिर संयुक्त बैठक। तो आप समझ रहे होंगे कि भी किस किस कंडीशन में जो है संयुक्त बैठक भी बुलाई जा सकती है। जैसे ही दूसरे सदन को भेज दिया तो दूसरे सदन ने स्वीकार कर लिया तो पास हो गया, नहीं किया तो गतिरोध हो गया, तो वही फिर उसमें संयुक्त बैठक बुलाई जाएगी, उससे समझौता हो गया, उससे समाधान निकाला जाएगा। तो ये चार पॉइंट हमने जो है इसमें देखे। देखिए पांचवा पॉइंट क्या आता है, अगर विधेयक इनसे ठीक ठाक पास हो गया दोनों सदनों से तो उसके बाद जाता राष्ट्रपति को कानून बनने के लिए। तो देखिए राष्ट्रपति क्या करते हैं इस पर, राष्ट्रपति के पास तभी जाएगा वो जब दोनों सदनों से पास हो गया है। देखिए राष्ट्रपति, राष्ट्रपति के पास क्या शक्ति है, अगर विधेयक हो गया भैया पास दोनों सदनों से, दोनों सदन कहेंगे कि भी ठीक है लो अब राष्ट्रपति को भेज दो, अब इस पर जो है अंतिम मोहर राष्ट्रपति लगाएंगे और ये कानून बन जाएगा, ठीक है नहीं। तो राष्ट्रपति को जब राष्ट्रपति के पास भेजा तो राष्ट्रपति के पास भी कुछ विकल्प हैं। राष्ट्रपति क्या करेंगे, राष्ट्रपति या तो उस पर क्या कर देंगे, सिग्नेचर कर देंगे, ठीक है नहीं। अगर राष्ट्रपति ने हस्ताक्षर कर दिए, हस्ताक्षर का सीधा सा मतलब है कि सहमति, कि राष्ट्रपति ने उसको सहमति दे दी, सहमति या स्वीकार कर लिया, तो ये ठीक है। और राष्ट्रपति के पास दूसरा विकल्प है कि वो अस्वीकार कर दें इसको। अस्वीकार का मतलब है कि वो अपनी पॉकेट वीटो का इस्तेमाल करें, एक शक्ति होती है उनके पास, ठीक है। अस्वीकार नहीं करेंगे या फिर पॉकेट वीटो का इस्तेमाल कर लेंगे, ठीक है नहीं, अपने पास पड़ा रहने देंगे, या फिर वो क्या करेंगे कि पुनर्विचार के लिए लौटा देंगे उसको। देखिए तीनों कंडीशनों में क्या होगा, राष्ट्रपति के पास विधेयक गया तो राष्ट्रपति ने क्या कहा कि भी हस्ताक्षर कर दिए, कहा कि भी ठीक है कर दिए हस्ताक्षर, तो फिर ये बन जाता है कानून। जैसे ही राष्ट्रपति ने सिग्नेचर करे तो एक कानून बन गया, लॉ बन गया, एक एक्ट बन गया, ठीक है। तो यहाँ तो फाइनल हो गया। अगर राष्ट्रपति ने अस्वीकार कर दिया और अपनी पॉकेट वीटो का इस्तेमाल किया कि भी अपने पास ही पड़ा रहने दिया, तो फिर कानून का कुछ अता पता नहीं ये गया कहाँ, इसके बारे में कोई स्पष्ट बात है नहीं, तो पड़ा रहेगा वहीं, फिर ख़त्म हो जाएगा ये। पुनर्विचार के मतलब है कि राष्ट्रपति कहेगा कि भाई तुमने जो ये पास करा है तो इसमें थोड़ी दिक्कतें हैं, मतलब मैं चाहता हूँ कि एक बार और विचार करो तुम इस पर, तो वो क्या करेगा, पुनः सदन को लौटा देगा। और जैसे ही वो पुनः वापस करेगा सदन को, यानी कि सदन को वापस कर दिया, तो सदन क्या करेंगे, इस पर चर्चा करेंगे। चर्चा करें ना भी करें उनकी इच्छा है। जैसे ही उन्होंने चर्चा करके दोबारा राष्ट्रपति के पास भेजा तो राष्ट्रपति दोबारा बाध्य है।
इन पर सिग्नेचर करने के लिए। देखिए, जैसे ही राष्ट्रपति को भेजेंगे, दोबारा भेज देंगे कि भाई ठीक है, राष्ट्रपति ने चर्चा के लिए भेज दिया, के लिए भी दोबारा चर्चा कर लो थोड़ी। और अब सदन क्या करेंगे, यानी कि loksabha rajyasabha उस पर चर्चा करेंगे ना करेंगे, उनकी इच्छा है। और जैसे ही वो दोबारा वापस देंगे कि लो भाई हमने तुम्हें दोबारा वापस भेज दिया राष्ट्रपति जी, तो राष्ट्रपति जी के पास कोई विकल्प नहीं है, उनके पास सिर्फ एक विकल्प है कि वो बाध्य हैं, यानी कि उनको अनुमति देनी ही होगी, दूसरे बार में वो विधेयक को वापस नहीं लौटाएंगे। तो ये राष्ट्रपति का रोल है इसमें। तो देखिए, हमने तीन रीडिंग मतलब चार पांच पॉइंट पढ़े इसके। देखिए, पहला पॉइंट हमने क्या पढ़ा, दूसरा, तीसरा, चौथा और एक पांचवा। पांचवा ये हमारे पास है ही। देखिए, पहले में क्या होता, किसी भी बिल को जो है, जो साधारण विधेयक है उसको लाया जाएगा सदन में, किसी भी हाउस में, तो उस पर जो है सहमति मिल जाएगी, उसके बाद उस पर चर्चा होगी, तीसरे स्टेप में उस पर मतदान होगा, चौथे में उसको दूसरे सदन को भेजा जाएगा और पांचवें में राष्ट्रपति के पास भेजा जाएगा। जैसे ही राष्ट्रपति उस पर सिग्नेचर करेंगे तो वो कानून बन जाएगा। ये टोटल process है किसी भी कानून के बनने का, विधेयक के रूप में आता है, यानी कि एक मसौदे से विधेयक के रूप में, विधेयक के बाद उसको एक्ट बनने से बनने तक का ये process है। यानी कि राष्ट्रपति जैसे ही सिग्नेचर करेंगे कानून बन गया, उसके बाद सरकार अपनी इच्छा से उसको लागू कर देती है एक डेट फिक्स करके, तो कानून बनने का यही process है। तो देखिए, आज की वीडियो को हम समाप्त करते हैं और आप ये देख लीजिए कि हम चारों विधेयक पढ़ चुके हैं, तो आप इनको ध्यान से पढ़िए, बहुत ही इंपॉर्टेंट विषय है, क्योंकि संसद की सारी प्रणाली इसी पर टिकी हुई है और संसद का मेन काम भी यही है जो हमने आपको बताया, कानून बनाना। बाकी हम धीरे-धीरे आगे बढ़ते रहेंगे, फिर अगले टॉपिक के साथ मुलाकात होगी। Thank you.